बच्चों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Patwari Exam 2017 में नॉर्मलाइजेशन किस प्रकार से हुआ था। 2023 का फॉर्म आने वाला है और जो भी छात्र इस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह वीडियो बहुत ही आईएमपी होने वाला है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन एक बहुत ही घटिया प्रोसेस है और इसको बंद करना चाहिए। चलिए समझते हैं नॉर्मलाइजेशन क्या होता है। सबसे पहले इसमें होता क्या है बच्चों, जिस भी शिफ्ट में आपका पेपर रहता है उस शिफ्ट में क्वेश्चन का जो स्टैंडर्ड है वह कैसा है, क्वेश्चन का स्टैंडर्ड इजी है या फिर टफ है। अगर क्वेश्चन का स्टैंडर्ड इजी रहता है तो आप जितने भी मार्क्स का पेपर करके आ रहे हैं उतने मार्क्स में से आपके कुछ मार्क्स कम कर दिए जाते हैं। पेपर ज़्यादा इजी रहता है तो ज़्यादा मार्क्स कम किए जाते हैं, कम इजी रहता है मतलब थोड़ा सा टफ रहता है तो आपके कम मार्क्स कम किए जाते हैं। अगर पेपर टफ है, ज़्यादा टफ है तो आपके मार्क्स बढ़ा दिए जाते हैं। अब होता क्या है दोस्तों, मैं इसको क्यों घटिया प्रोसेस बोल रहा हूँ, जो नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस है बंद क्यों होना चाहिए, क्योंकि इसमें दोस्तों आपको पता नहीं रहता। आपको तो सिर्फ जिस शिफ्ट में आप पेपर देकर आए उस शिफ्ट का ज्ञान है, बाकी तो आपको यहाँ वहाँ से लोगों से सुन के यूट्यूब से पता चलता है कि कौन से शिफ्ट का पेपर टफ था, कौन सा इजी था। तो इन सब चीज़ों से एक परफेक्ट हमें जानकारी नहीं मिल पाती, ठीक है। आप अगर आपका मित्र पेपर दे के आया, भाई आपको पूरे सौ क्वेश्चन तो बता नहीं देगा, क्या आपको क्या भरोसा भाई झूठ बोल रहा है या सही बोल रहा है, तो आपको पता नहीं रहता कौन सी शिफ्ट इजी है कौन सी टफ। आप जिस शिफ्ट में पेपर देकर आए हैं बस उसका आपको मालूम रहता है, ठीक है। अब होता क्या है दोस्तों, जब आपको जानकारी ही नहीं है और किसी के नंबर बढ़ रहे हैं तो आपको और आपके नंबर कम हो रहे हैं, या आपके नंबर बढ़ रहे हैं आपके दोस्त के नंबर कम हो रहे हैं, तो इसमें दोस्तों एक माइंड में सस्पेंस बना रहता है कि उसके नंबर क्यों बढ़ गए, मेरे कम क्यों हो गए, या फिर उसका पेपर इतना ज़्यादा टफ तो नहीं था, कुछ ही क्वेश्चन टफ थे। तो इस प्रकार के बहुत सारे डाउट मन में रहते हैं। और दोस्तों दूसरी चीज़ यह होती है कि इससे दोस्तों हम जो पहले व्यापम घोटाले वगैरह चलते थे उसको बढ़ावा मिलने की थोड़ा सा ज़्यादा गुंजाइश रहती है, क्योंकि दोस्तों स्टूडेंट के मार्क्स हो सकता है कि बाय डिफ़ॉल्ट बढ़ गए हों, एक दो क्या होता है कि पेपर में एक दो नंबर का ही खेल रहता है, बाय डिफ़ॉल्ट कम हो गए हों, तो यहाँ पर यह प्रोसेस थोड़ा सा सही नहीं है और धीरे-धीरे इस प्रोसेस को बंद भी किया जा रहा है। ग्रुप डी में आपको पता होगा कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। चलिए अब हम बात करते हैं जो पटवारी के एग्ज़ाम हुए थे 2017 में उनके बारे में। चलिए नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर किस प्रकार हुआ था, देखिए जो 9 तारीख को जो पेपर था यह बहुत ही इजी पेपर था। जो 9 तारीख की शिफ्ट में पेपर हुए थे इजी पेपर थे।
इस शिफ्ट में इस तारीख को जो भी पेपर हुए थे उसमें जिन भी छात्रों ने एग्ज़ाम दिया था उनके नंबर कम हुए थे। यहाँ पर नंबर एक नंबर से लेके दो नंबर से लेके तीन नंबर से लेके चार से लेके पाँच नंबर तक कम कर दिए जाते हैं। तो काफ़ी टेंशन होती है जब आपके तीन तीन चार चार नंबर कम हो जाते हैं और एक दो नंबर से आपका सिलेक्शन रुक जाता है। शुरू के जो पेपर थे नौ तारीख, दस तारीख, ग्यारह तारीख इजी पेपर थे। फिर इसके बाद दोस्तों धीरे धीरे तेरह, चौदह, पंद्रह यहाँ से दोस्तों पेपर का स्टैंडर्ड बढ़ा था और यहाँ से टफ पेपर आना शुरू हुए थे। तो इन शिफ्ट में जिन भी छात्रों ने पेपर दिए उनके कुछ के नंबर बढ़े, कुछ के नहीं बढ़े, सभी के नहीं बढ़े, ठीक है। तो यही सब होता है नॉर्मलाइजेशन में। और दोस्तों जो यहाँ पर लास्ट में मैं आपको बता दूं, जो सत्ताईस अट्ठाईस तारीख को पेपर हुए थे, यहाँ पर बहुत ही टफ पेपर आया हुआ था। यह भी एक बड़ी प्रॉब्लम है कि कहीं पेपर टफ होता है, कोई पेपर इजी होता है। सारे पेपर्स का स्टैंडर्ड थोड़ा सा एक जैसा रखना चाहिए प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड को, ठीक है। और नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस को बंद करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप खुद सोचिए, अगर आपके नंबर कम हो जाते हैं दो नंबर और आपका एक नंबर से सिलेक्शन रुक जाता है तो आपको एक दुख टाइप का होता है, आपको टेंशन हो जाती है। तो इस प्रोसेस को बंद होना चाहिए। यहाँ पर पटवारी परीक्षा में जो छब्बीस तारीख, सत्ताईस, अट्ठाईस तारीख को पेपर हुए थे 2017 में, यह टफ थे और यहाँ पर नंबर बढ़ाए गए थे। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। और दूसरी चीज़ दोस्तों, जो 10 तारीख को पेपर हुआ था, 10 तारीख को जो पे यहाँ पर मैं आपको बता दूं, एक री एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों, किसी शिफ्ट का कोई पेपर हो नहीं पाया था, क्या हो गया था उसका पता नहीं, जो कि हुआ था री एग्ज़ाम 10 जनवरी 2018 को हुआ था, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस आपने समझ ली दोस्तों, और किस शिफ्ट में नंबर बढ़े किसमें कम हुए अभी आपने समझ लिया। अगर दोस्तों आप भी इस प्रोसेस के अगेंस्ट हैं तो प्लीज़ कमेंट करिएगा और ट्विटर पर एक कैंपेन चलाइएगा। Thank you.